घर में जितनी चीज़ें उतने ही ऑर्गेनाइज़र्स। छोटी-छोटी चीज़ों के लिए हम हर बार ऑर्गेनाइज़र ख़रीदते रहें ये पॉसिबल नहीं है। कुछ चीज़ों को हमें स्मार्टली ऑर्गेनाइज़ करना पड़ता है एंड उसके लिए हमें कुछ छोटे-मोटे DIYs भी करने पड़ते हैं। साथ ही दोस्तों, मैंने आपके साथ लास्ट वीडियो में 20 genius home hacks, no cost organization hacks थे वो जो मैंने आपके साथ शेयर किए थे। वीडियो अभी तक नहीं देखा है जाके चेक कर लीजिए, ऊपर आई बटन में लिंक है। यार आज का जो वीडियो है ना, आप देख के बिल्कुल खुश हो जाओगे और चौंक भी जाओगे, यार इन चीज़ों को हम इस तरीके से भी यूज़ कर सकते थे। आज मैं आपके साथ ऐसे 10 genius home hacks with empty cardbox roll share करने वाली हूँ। Empty cello tape rolls, decorative tape rolls, paper tape rolls, duct tape rolls, empty thread spoolies, धागे जो हमारे ख़त्म हो जाते हैं, टॉयलेट रोल्स, किचन रोल्स, इन सब के Empty Cardbox Rolls हम सब के घरों में निकलते हैं। आप क्या करते हो, फेंक देते हो उनको? नेक्स्ट टाइम उनको फेंकने से पहले एक बार ये DIY वीडियो ज़रूर देख लेना जिसमें मैं आपके साथ 10 GENIUS HOME HACKS share कर रही हूँ इन Empty Cardbox Rolls के साथ। ये देखिए, मैंने तो यहाँ पे एक कार्डबॉक्स रोल संभाल के भी रखा हुआ है, थ्री एम टेप का है जो कि थ्री एम टेप ख़त्म होने वाली है। क्या करने वाली हूँ, फेंकने वाली हूँ? बिल्कुल भी नहीं, इसका मैं इस्तेमाल करने वाली हूँ। नमस्कार दोस्तों, मैं हूँ रति, स्वागत करती हूँ आपका Home Tweak चैनल पे, जहाँ हम बात करते हैं घर और किचन से जुड़े कुछ ऐसे स्मार्ट टिप्स एंड ट्रिक्स की, GENIUS HOME HACKS की, जो हमारा रोज़मर्रा का काम आसान बनाते हैं। आइए वीडियो शुरू करते हैं। उससे पहले चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए, कमेंट करके बताइए इनमें से कौन सा होम हैक आपका फेवरेट रहा है। Instagram और Facebook पे ज़रूर फॉलो कर लीजिए, वहाँ पे लेटेस्ट वीडियो अपडेट्स पहले ही आ जाते हैं, मोस्ट प्रोबेबली बाय संडे तक आ जाते हैं न्यू वीडियो किस पे होने वाला है। चलिए वीडियो शुरू करते हैं। सबसे पहले हम बात करते हैं Empty Toilet Rolls और किचन रोल्स जो हम लोगों के घरों में मोस्टली निकलते ही हैं। ये वाला ट्रिक मैंने अपनी सबसे पहली वीडियो में शेयर किया था अपने चैनल पे, जहाँ पे मैंने Empty Toilet Rolls और किचन रोल्स का इस्तेमाल करके अपने पुराने कर्टन्स को एक नया लुक दिया था। ये जो ट्रिक है ये आपको मेरे चैनल पे शॉर्ट्स में मिलेगी एंड यहाँ पे देखिए पुराने कर्टन्स को एकदम नया लुक मिल गया है। आपको नए कर्टन्स ख़रीदने की ज़रूरत नहीं है। किया क्या है, सिर्फ Empty Toilet Roll और किचन रोल यूज़ किया है। घर में प्रेस तो ऑलमोस्ट रोज़ यूज़ होती है, कभी स्कूल ड्रेस प्रेस करनी है या कभी बाहर के कपड़े प्रेस करने हैं, बट प्रेस की तार को रैप करना भी एक आर्ट है, एक कला है। भाई इसको अगर आप ऐसे वैसे रैप कर दोगे ना, ये पूरी खुल खुला के एक बराबर हो जाएगी और जहाँ पे भी इसको स्टोर करोगे वहाँ से नीचे गिर जाएगी। मैं इसके लिए यूज़ करने वाली हूँ Empty Kitchen Roll, जो कि एक थोड़ा थिक कार्डबोर्ड रोल है और जो थिक कार्डबोर्ड रोल है वो ज़्यादा जल्दी खुलेगा नहीं। आप इस तरीके का कोई भी सिलेंड्रिकल कार्डबोर्ड रोल यूज़ कर सकते हैं। छोटा सा पीस कट कर लीजिए एंड देन उसको सेंटर में से स्लिट कट कर दीजिए एंड आपका एक no cost organiser रेडी हो गया है।
प्रेस की तार को यहाँ पे मैं इस तरीके से फोल्ड कर रही हूँ एंड उसके आसपास मैं इस तरीके से Empty Cardbox Roll को रैप कर रही हूँ एंड उसके बाद वो तार मैंने प्रेस के हैंडल में अंदर डाल दिया। अब देखो मैं प्रेस को इधर उधर कर रही हूँ, सब कुछ कर रही हूँ, बट ये जो तार है ना, ये खुल के बाहर बिल्कुल भी नहीं गिरने वाली है। आप कहीं पे भी स्टोर करो, कैसे भी स्टोर करो, कैसे भी पकड़ो, ये तार हिलने नहीं वाली है। ये वाला होम हैक मेरा फेवरेट है। इसके लिए हम यूज़ करने वाले हैं खाली रील। रील जो हमारा धागा वागा सब ख़त्म हो गया है, उसके बाद जो ये बचता है ना, ये खाली रील हम आज यूज़ करने वाले हैं और मैं इससे बनाने वाली हूँ ज्वेलरी ऑर्गेनाइज़र। हमारी कुछ ऐसी ज्वेलरी होती है जो साइज़ में थोड़ी बड़ी होती है, हम इसको कहीं ऐसे बॉक्स में स्टोर भी नहीं कर सकते और हमें चाहिए कि वो अच्छे से प्रेजेंटेबल भी दिखे, जब हमें चाहिए हमें तब मिल जाए। भाई इसके लिए मैं यूज़ करने वाली हूँ एक मोबाइल का डब्बा, खाली डब्बा है ये, सैमसंग फ़ोन का डब्बा है and this is a magnetic box. इसका जो क्लोजर है काफ़ी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है, सो जब मैं इसमें ज्वेलरी रख भी रही होंगी तो इधर उधर कहीं गिरेगी नहीं, खुल के गिरने का डर नहीं है इस बॉक्स में। मोबाइल के डब्बे आप बहुत तरीके से यूज़ कर सकते हो and I am sharing just one of it. Mobile के डब्बे कभी फेंकना मत, मोबाइल के डब्बों से आप बहुत टाइप के DIYs बना सकते हो। फुल प्रोसेस आपको यूट्यूब शॉर्ट्स में मिलेगा। करना क्या है, जस्ट धागे की जो रील है उसको डब्बे के अकॉर्डिंग कट करना है। सेट कैसे करना है वो शॉर्ट्स में देख लीजिए, वीडियो लंबा हो रहा था इसलिए पूरा प्रोसेस इस वीडियो में नहीं डाला है। अब जो रिमेनिंग पीसेस बच गए थे ना रील के, हमने उनको भी नहीं फेंका है। इस तरीके से कट करके भाई हम उनको जहाँ जहाँ यूज़ कर सकते हैं ना, एज अ स्टॉपर हम यूज़ करने वाले हैं। सो, यहाँ पे ये बॉबी पिन कहते हैं शायद इसको, sorry sorry not bobby pin, bobbin. So इस बॉबिन को हम रैप कर रहे हैं। इसके अंदर हम थ्रेड को रैप करके रखने के लिए कि भाई खुले नहीं इधर उधर, सारी जगह धागे ही धागे ना हो जाए, उलझ ना जाए, उसके लिए हम इसको एज अ लॉक यूज़ करने वाले हैं। कितने अच्छे से फिट हो गया, राइट। सेम चीज़ हमने थ्रेड में भी करी है। नॉर्मली हम धागों के साथ सुइयाँ भी लगा के रखते हैं और कभी-कभी अगर सुइयाँ ढंग से धागों में ना लगी हों तो हाथ में चुभने का डर होता है। उसके लिए हम एक इस तरीके का लॉक क्रिएट कर रहे हैं। अगर तो आपका धागा बहुत ज़्यादा खुल के इधर उधर रुलता रहता है तो आप इस स्टॉपर से अपना धागा लॉक कर सकते हैं। अगर आपका धागा चिपका ही रहता है धागों के साथ, आई मीन रील के साथ चिपका रहता है, तो, तो फिर आप इसको पिन की जो पॉइंटी साइड होती है, निडल साइड, उसको सिक्योर करने के लिए यूज़ कर सकते हैं, सो दैट जब आप धागा पुल आउट करें तो आपको निडल चुभने का डर ना हो। इस तरीके से उसको कवर अप कर दीजिए। कैसा लगा ये होम हैक नीचे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइए। चलिए बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट होम हैक पे, जहां हम यूज़ करने वाले हैं empty cello tape rolls. I know सबके घरों में ऐसी सेलो टेप रोल्स तो निकलती होंगी और हम क्या करते हैं, हम उनको फेंक देते हैं बिकॉज कुछ इक्का दुक्का ही निकलती हैं तो हम उसको फेंक ही देते हैं। बट मैं उसको स्टोर करके रखती हूँ यार, बिकॉज ये बहुत अच्छे से ऑर्गेनाइजर्स की तरह यूज़ होता है।
No cost vertical storage create करने के लिए ये बहुत अच्छे। You can use it as stationery holder, cutlery holder, toothpaste, toothbrush. I mean आप इसमें अपनी सेंटेड ड्राई लीव्स भी डाल के रख सकते हो या फिर आप इसको एक वास बना के रख सकते हो। The options are unlimited. So यहाँ पे मैंने दो Empty Cello Tape Rolls को साथ में क्लब कर लिया है। बेस के लिए मैंने डिस्पोजेबल लंच बॉक्स का जो ढक्कन होता है उसी में से बेस कट करके इसको पेपर टेप की हेल्प से ही पेस्ट कर दिया। मैंने इसमें कोई ग्लू यूज़ नहीं करी है, आप ग्लू यूज़ कर सकते हैं, बट मैं क्विकली बना रही थी इसलिए मैंने पेपर टेप का यूज़ किया है। इससे भी बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग बॉन्ड मिल गया है। बाकी मैंने इसको किस तरीके से डेकोरेट किया है वो आपको अगेन शॉर्ट्स में मिलेगा, यूज़ कैसे किया है अगेन शॉर्ट्स में मिलेगा। अगर आप DIYs वगैरह ज़्यादा घर पे बनाते रहते हैं तो एक Hot Glue Gun परचेज़ कर लीजिए। मेरे पास यहाँ पे सिरॉन Hot Glue Gun है, ये ड्यूल टेम्परेचर में है 60 एंड 100 वाट्स, बट मैं आपको सजेस्ट करूँगी कि ड्यूल टेम्परेचर वाली ना लेके एक 80 वाट वाली ग्लू गन लीजिए। लिंक डिस्क्रिप्शन में होगा, अगर परचेज़ करना चाहते हैं वो आप देख सकते हैं, वो अच्छी रहेगी। नेक्स्ट जो होम हैक है ना यार, ये हम डक्ट टेप रोल से बनाने वाले हैं। और जो डक्ट टेप रोल्स होते हैं ना उनकी विड्थ काफ़ी अच्छी होती है। आई मीन उनसे तो आप बहुत सब चीज़ें बना सकते हो। मैं यहाँ पे कबर्ड में ड्रॉर ऑर्गेनाइज़र बना रही हूँ जिसमें कि मैं डेली एसेंशियल्स स्टोर कर रही हूँ। धीरे लाइक मैंने अपनी लास्ट वीडियो में आपके साथ शेयर किया था कि मैं इस तरीके के लंच बॉक्सेस भी यूज़ करती हूँ to store socks and all in the cupboard drawer, but धीरे धीरे करके अब मैं इस तरीके का ऑर्गेनाइज़र बना रही हूँ जो कि सब चीज़ों को सेग्रीगेट करके रखेगी और ड्रॉर में एक साथ एक दूसरे से कुछ भी मिक्स नहीं होगा। नाउ अगर आप घर पे ज़्यादा पैकिंग टेप्स यूज़ नहीं करते और आपके इसके एम्प्टीज़ नहीं निकलते हैं बट आप सेलो टेप वगैरह यूज़ करते हो तो आप इस तरीके के सेलो टेप के दो एम्प्टी रोल्स लेके उनको साथ में जॉइन करके एक डक्ट टेप एम्प्टी रोल बना सकते हो और उनको यूज़ कर सकते हो। मैंने ये किस तरीके से यूज़ किया है यहाँ पे आप ड्रॉर में देख ही रहे हैं। मैंने इसको as a lipstick organiser use किया है। डेली मेकअप एसेंशियल्स को स्टोर करना थोड़ा मुश्किल हो जाता है बिकॉज हर जगह ना वो बिखरे बिखरे से रहते हैं एंड उनको एक जगह रखना मुश्किल हो जाता है। इसके लिए मैंने इस तरीके के नो कॉस्ट ऑर्गेनाइजर्स तैयार किए हैं। यार एक दिल की बात शेयर करनी है। लास्ट वीडियो में मैंने अपने स्पेशल 26 का मेंशन किया था। अगर आपने वो वीडियो देखी हो कि भाई स्पेशल 26 were those 26 special subscribers of my channel, because channel नया है राइट, सिर्फ 26 सब्सक्राइबर्स थे। भाई तुसी ग्रेट हो यार। आई मीन 3 टाइम्स मेरे सब्सक्राइबर इंक्रीज हो गए within 5 days. How you guys are awesome. You have showered so much love on the videos on the channel. I love you guys. Thank you so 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 much. I mean जब मैंने वो देखा ना, फीलिंग ही कुछ और लेवल पे थी, वर्ड्स में मैं बयान नहीं कर पा रही। I know कि भाई अभी 100 सब्सक्राइबर्स भी नहीं हुए हैं, बट आप लोग जो इतना प्यार दे रहे हो ना, I am seriously overwhelmed with the feeling.
अब आप देखो जो मैं आपके साथ 10 genius home hacks with empty cardbox roll share करना चाहती थी वो मैंने किस तरीके से यूज़ किए हैं। सो ये है मेरा ज्वेलरी बॉक्स ऑर्गेनाइज़र। पूरा प्रोसेस आपको यूट्यूब शॉर्ट्स में मिलेगा। अभी शॉर्ट्स नहीं आए हैं, बहुत जल्दी आ जाएंगे। शॉर्ट वीडियोस मैं ट्यूसडे को 1 पी एम डालती हूँ, सैटरडे को 10 ए एम पे डालती हूँ और मेन वीडियो जो आती है वो थर्सडे 1 पी एम आती है। जो हमने सेलो टेप से no cost D I Y organiser बनाया था उसमें मैंने लिपस्टिक स्टोर करी है एंड बहुत अच्छे से स्टोर हो गई है, इधर उधर गिरती भी नहीं है। यहाँ पे आप मेरा ड्रेसिंग टेबल देख रहे हो जिसमें एक शेल्फ बहुत ज़्यादा अनऑर्गेनाइज्ड है बिकॉज इसके लिए मैं ऑर्गेनाइजर्स कुछ सोच रही हूँ। और ये जो चीज़ आप देख रहे हो जिसमें मैंने परफ्यूम्स रखी हुई हैं, ये अगेन एक सेलो टेप का एम्प्टी रोल है। कैसे बनाया है अगेन आपको यूट्यूब शॉर्ट्स में मिलेगा। एंड इसके पीछे जो आप कोम्ब ऑर्गेनाइज़र भी देख रहे हो ना, वो भी आपको यूट्यूब शॉर्ट्स में मिलेगा। सो, इन चीज़ों में मैंने अपने परफ्यूम्स रखे हुए हैं। ये परफ्यूम्स का लिंक मैं आपको दूंगी अगर आपको इस तरीके की परफ्यूम्स पसंद है। You are going to love these and बहुत ज़्यादा पॉकेट फ्रेंडली है। Pocket friendly in the sense कि साइज़ भी छोटा है, आप अपने वॉलेट अपने पर्स में कैरी कर सकते हो, इवन आप अपनी जीन्स की पॉकेट में भी कैरी कर सकते हो। आशा करती हूँ आपको आज की video 10 genius home hacks with empty cardbox roll अच्छी लगी होगी, आपके लिए हेल्पफुल रही होगी और आपको कुछ New Ideas मिले होंगे। वेल आइडियाज़ और DIYs तो अनलिमिटेड हैं करने के, आगे वीडियोस में शेयर करती रहूँगी। तब तक के लिए चैनल सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए, कमेंट करके बताइए इन टिप्स एंड ट्रिक्स में से आपको कौन सी टिप बहुत अच्छी लगी। लास्ट वीडियो में मैंने आपके साथ no cost paper bag organiser share किया था, वही पेपर बैग ऑर्गेनाइज़र मैंने अपने ड्रेसिंग टेबल में भी यूज़ किया हुआ है। एंड सारी चीज़ें एक जगह इकट्ठी कर रखी हैं जो मुझे यूज़ करनी है, कम यूज़ होती हैं बट यूज़ करनी है, सो सामने रहेंगी तो यूज़ भी हो जाएंगी। दोस्तों Instagram पे फॉलो करना मत भूलना, अभी मेरे पास 1000 सब्सक्राइबर्स नहीं है, कम्युनिटी पोस्ट एक्टिव नहीं है, सो यूट्यूब से रिलेटेड इन्फॉर्मेशन मैं आपके साथ शेयर नहीं कर पाती हूँ, वो सिर्फ मैं Instagram थ्रू स्टोरीज रील्स ही कर पाती हूँ। Instagram पर ज़रूर फॉलो कीजिए। मिलती हूँ अपनी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए।